दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Yogesh E-learning YouTube चैनल पर। सबसे पहले कवर करेंगे एक बड़ी खुशखबरी को जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में एक नई शिक्षक भर्ती के विज्ञापन को लेकर के। नई डाइट प्रवक्ता भर्ती के लिए जो आवेदन है ये स्टार्ट हो चुके हैं, जिसका डिटेल विज्ञापन UPPSC की ओर से जारी किया जा चुका है। साथ ही अब यहाँ पर जो नए आयोग का प्रस्ताव है ये कब सत्र में पेश होगा, चूंकि जो यहाँ पर विधानसभा का सत्र है ये स्थगित तो हो चुका है, तो इसके संबंध में भी चीजों को समझने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक महत्वपूर्ण सूचना दोस्तों, अगर आप टीचिंग के किसी भी एग्जाम के प्रिपरेशन कर रहे हो जैसे कि CTET, super TET, UP TET, H TET, NVS, KVS, D triple S B, तो विश्वास दिवस के अवसर पर TeachingWallah लेकर आया है टीचिंग का महापैक मात्र चौबीस सौ निन्यानवे रुपए का, जिसमें आपको पूरा सिलेबस, प्रैक्टिस सारी चीजें देखने को मिलेंगी। वहीं अगर आप हमारा कूपन कोड यूज करते हो YL150 तो आपको 150 का इंस्टेंट डिस्काउंट भी मिल जाएगा। अगर आप सुपर टीटी के लिए इंडिविजुअल प्रिपेयर होना चाहते हो तो इनका ये परिणाम बैच आपको मिलेगा एक हज़ार निन्यानवे रुपये का, जो कि बोथ लैंग्वेज में है। और इन बैचेस की ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए हेल्पलाइन नंबर पर आप संपर्क भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के द्वारा जारी किए गए एक नए विज्ञापन की, और इसी विज्ञापन में आपको वरिष्ठ प्रवक्ता इन डाइट यानी कि सीनियर लेक्चरर की भी आपको भर्ती देखने को मिलेगी डाइट में। तो इसके लिए चयन प्रक्रिया, योग्यता, ये सारी चीज़ें क्या रहने वाली है, इस संदर्भ में हम चीज़ों को समझेंगे। देखिए, अगर हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस इसमें जो पीसीएस का होता है वही होता है, चूंकि जो ये भर्ती ये आपको पीसीएस के थ्रू ही देखने को मिलती है, तो पीसीएस के ही चयन प्रक्रिया से आपको गुजरना होता है। यानी कि अगर हम चयन प्रक्रिया की बात करें तो प्री मेंस और साक्षात्कार ये चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। योग्यता की बात करें तो इसके लिए आपका पीजी साथ ही बीएड भी होना चाहिए। और ये जो भर्ती है ये आपको वरिष्ठ प्रवक्ता की है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि वरिष्ठ प्रवक्ता जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थान डाइट में, और ये भर्ती आपको पीसीएस के थ्रू देखने को मिली है उत्तर प्रदेश में। तो जो इसका कंप्लीट नोटिफिकेशन है ये आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, तो एक बार अच्छे से इसे आप जो है पढ़ लीजिएगा। और इसके लिए आवेदन भी इस समय स्टार्ट हो चुके हैं जो कि अभी भी चल रहे हैं। इसके बाद हम बात करेंगे यहाँ पर नए आयोग को लेकर के, क्योंकि देखिए मामला ये है कि विधानसभा का जो यहाँ पर बजट सत्र है इसकी कार्रवाई को अनिश्चित काल के लिए स्थगित कर दिया गया है, जिसको लेकर के देखने को मिलेगा कि विधानसभा अध्यक्ष सतीश महाना ने होली की शुभकामनाओं के साथ सदन की कार्रवाई अनिश्चित काल के लिए स्थगित करने की घोषणा कर दी। अब समस्या ये है कि जो चर्चाएं इसके पहले थी कि जो नए आयोग का यहाँ पर प्रस्ताव है वो इस सत्र में पेश होगा, आखिर इस प्रस्ताव का क्या हुआ और अभी सरकार कितना नए आयोग नए आयोग का जो प्रस्ताव है इसे खींचना चाहती है, और जो UP TGT PGT की भर्ती है इसे आखिर कितना खींचना चाहती है, इसको लेकर के छात्र परेशान हैं। तो देखिए एक चीज मैं आपको और बता दूं कि अभी यहां पर जो नए आयोग का प्रस्ताव है इसमें कुछ संशोधन की भी मांग की गई है, और जो है जिसके चलते अभी इसमें थोड़ा सा लेट आपको देखने को मिलेगा। और संशोधन क्या है तो वो तीन प्रावधान के बारे में भी मैंने आपको जानकारी दी थी।
तो अभी इसमें इंतजार करना होगा, कितना इंतजार करना होगा इसको लेकर के सरकार ही बता सकती है। फिलहाल जो भी जानकारी निकल कर आएगी वो आपको दे दी जाएगी।